चोमु के रिंगस रोड इस्थित आमलिया में शनिवार रात को चोरों ने मंदिर में चोरी की वार्दात को अंजाम दिया चोरों ने मंदिर में लगे दान पत्र को तोड़ कर हजारा रूपे की सहीत अन्य सामान चोरी कर लिया चोरों ने मंदिर में लगे चार चांदी के छत्र भी चोरी कर लिये मंदिर में पुजारी जब सुभ़ पुजा के लिए पहुंचे तो इस चोरी की वार्दात का पता चला इस्थाने लोगों और मंदिर पुजारी ने चोमु पुलिस थाने में चोरी की वार्दात की सूचना दी सुचना मिलने पर चोमुधाना पुलिस मौके पर पहुंची और घटना इस तल का मौका मुआयना किया पुलिस की टीम अब सीसी टीवी फुटेज खंगालने में जुटी हुई है चोरों की तलाश जारी है इस घटना को लेकर मंदिर पुजारी हरी किशन दास ने पुलिस थाने में चोरी की रिपोर्ट दर्श करवाई है रिपोर्ट में बताया कि मंदिर के दान पत्र को तोड़ कर करीब 15,000 उपए सही चार चांदी के छत्र और अन्य सामान चोरी कर फरार हो गए पुलिस थाने के S.I.E. जालिन सिंग ने बताया कि मंदिर पुजारी के शिकायद पर रिपोर्ट दर्श करके मामले की जाच की जा रही है पुलिस की टीम CCTV फुटेज के आधार पर चोरों की तलाश करने में जूटी हुई है दूसरी और रिंगस रोड इस्थित अंजनी हनुमान धाम मंदिर में भी चोरों ने तला तोटने का प्रयास किया लेकिन तला नहीं तोटने के कारण चोर मौके से फरार हो गए